Hello friends, welcome to Sud's kitchen. तो दोस्तों, आज हम बनाएंगे kadai paneer एक बहुत ही आसान तरीके से। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले हम paneer को मैरिनेट कर लेते हैं। एक प्लेट के अंदर एक चौथाई चम्मच धनिया पाउडर, एक चौथाई चम्मच लाल मिर्च पाउडर, थोड़ा सा हल्दी, नमक स्वाद के अनुसार, एक चम्मच दही, एक चम्मच तेल, एक चम्मच maida या cornstarch. इसे अच्छे से मिला के पेस्ट बना लीजिए। थोड़ा सा इसमें वाटर भी ऐड कर लीजिए ताकि जो पेस्ट है वो यूनिफॉर्म बने। अब इसके अंदर हमने 200 ग्राम paneer को ऐड कर दिया है। अच्छे से paneer का पूरा ब्लॉक ही हमने मैरिनेट कर रहे हैं एक साथ, ताकि इसको बाद में काट लेंगे आराम से। चलिए अब इसे पैन फ्राई करते हैं। एक पैन के अंदर दो से तीन चम्मच आपको तेल गरम करना है मीडियम फ्लेम पे। अब इसमें आपको paneer को फ्राई करना है। paneer को तीन से चार मिनट तक मीडियम फ्लेम पे आपको फ्राई करना है दोनों साइड से, जब तक जो paneer के ऊपर एक बढ़िया सा क्रस्ट ना आ जाए तब तक। अब इसे साइड करते हैं और gravy की तैयारी करते हैं। एक कढ़ाई के अंदर आपको आठ से दस चम्मच तेल या घी को गर्म करना है मीडियम फ्लेम पे। इसके अंदर दो अनियन की प्यूरी आपको ऐड करनी है। प्याज की प्यूरी को आपको तब तक भूनना है जब तक जो प्याज का जो पानी है वो सारा ना उड़ जाए और प्याज जो है वो थोड़ा-थोड़ा ब्राउनिश होना स्टार्ट ना हो जाए, तब तक भूनना है। अब स्टेज पे इसके अंदर आप दो टमाटर की प्यूरी डालेंगे, दो चम्मच जिंजर गार्लिक पेस्ट, इसे अच्छे से मिलाएं। अब इसमें मसाले ऐड करते हैं। एक चम्मच धनिया पाउडर, आधा चम्मच लाल मिर्च पाउडर, थोड़ा सा हल्दी, नमक स्वाद के अनुसार, एक चौथाई चम्मच दालचीनी पाउडर, एक चौथाई चम्मच गरम मसाला पाउडर, एक चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर, एक चम्मच भुना हुआ जीरा। अब इसे अच्छे से मिक्स कर लीजिए। अब इसमें आप 100 एम एल करीब पानी डालिए, थोड़ा सा मिक्स कर लीजिए इसको। अब हमें gravy को पकाना है। ढककर 10 से 12 मिनट तक आपको मीडियम फ्लेम पे पकाना है gravy को। देखिए gravy पक चुकी है, तेल सारा ऊपर आ चुका है, बढ़िया तरीके से gravy पक चुकी है, सारे मसाले अच्छे से पक गए हैं। अब इसमें एक शिमला मिर्च डालेंगे चॉप करके, एक प्याज जिसको हमने बीच में से काट के उसकी सारी परतें खोल दी वो डाल दिया। इसको gravy में मिक्स करिए अच्छे से।
अब इसमें थोड़ा सा पानी डालिए और इसको ढककर पाँच मिनट तक आपको लो फ्लेम पे पकाना है ताकि जो सब्जियां हैं वो थोड़ी सी सॉफ्ट हो जाएं। अब स्टेज पे इसके अंदर जो पनीर था उसको हमने क्यूब्स में कट करके इसमें डाल दिया है। थोड़ा सा मिक्स करिए। इसके ऊपर एक चम्मच कसूरी मेथी डालना है आपको। थोड़ा सा पुदीना, यहाँ पे मैंने ड्राई पुदीना के पत्तों को पीस के उसका पाउडर बना के डाला है। पाँच मिनट तक के पकाना है आपको लो फ्लेम पे और आपकी डिश एकदम तैयार है। आपका कढ़ाई पनीर एकदम रेडी है। थोड़ा सा इसे गार्निश कर दीजिए क्रीम के साथ ऊपर से। गाइस अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। Thank you so much.